Hello friends, welcome back to shalini academics. मेरा नाम है शालिनी वर्मा और आज मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने जा रही हूँ class 11th economics syllabus. So student, जैसे कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस करा था कि अब से मैं आपको अपने चैनल पे इकोनॉमिक्स भी पढ़ाऊंगी। सो फाइनली आज हम पहली सीढ़ी चढ़ेंगे। देखो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने से पहले आपको उसका सिलेबस, उसका कंटेंट जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक्स का सिलेबस। सो स्टूडेंट, जैसे कि आप सभी जने जानते हैं कि टर्म 1 जो हुए थे वो हमारे एमसीक्यू पैटर्न में हुए थे और टर्म 2 के लिए सीबीएसई ने हमें क्लियर कर दिया था कि वो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर बनाएंगे, लेकिन ये सारी चीजें डिपेंड करेंगी कि कैसी सिचुएशन है। मैं इस चैनल पे आपको एमसीक्यू भी प्रोवाइड कराऊंगी, प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी लेके चलूंगी। सो स्टूडेंट, ये जो आपका पेपर होगा वो पूरे 2 घंटे का होगा, टोटल 40 मार्क्स का ये पेपर होगा। सो 50 मार्क्स आपके टर्म 1 में डिसाइड हो चुके हैं। अगर आपके एग्जाम अच्छे नहीं गए हैं तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी भी आप 50 मार्क्स को स्कोर कर सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस चैनल से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। सो स्टूडेंट, इकोनॉमिक्स का सिलेबस डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी, आप सभी जने अपनी इकोनॉमिक्स की बुक अपने पास लेके बैठिए और अपनी बुक के इंडेक्स पे टिक कर लीजिए क्या-क्या टॉपिक आपके एग्जाम में आएंगे। Part A, statistics for economics. जैसे कि आप सभी जने जानते हैं कि इकोनॉमिक्स की क्लास 11th में दो बुक हैं, statistics and second one is micro economic. तो इसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेबस डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। पार्ट ए में आपके जो क्वेश्चंस आएंगे वो स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड आएंगे, जो कि टोटल 17 मार्क्स का आ रहा है। एंड पार्ट बी यानी कि माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है वो टोटल आपकी 23 मार्क्स की आएगी। स्टैट्स में आने वाले चैप्टर जो हैं वो है statistical tools and interpretation, measure of dispersion, correlation, index number. ये तीनों चैप्टर आपके टर्म 2 में आएंगे एंड ये तीनों चैप्टर टोटल 17 मार्क्स के हैं। माइक्रो इकोनॉमिक्स की तरफ मूव करते हैं, प्रोड्यूसर बिहेवियर एंड सप्लाई। तो जो आपकी प्रोड्यूसर बिहेवियर एंड सप्लाई वाली यूनिट है आप उस पर टिक लगा लीजिए। Next, form of market and price determination under perfect competition with simple applications. ये चैप्टर जो है वो टोटल 10 मार्क्स का आएगा। सो स्टैट्स आएगी 17 मार्क्स की एंड माइक्रो इकोनॉमिक आएगी 23 मार्क्स की, तो टोटल आपके 40 मार्क्स हो जाएंगे। 10 मार्क्स का आपका प्रोजेक्ट वर्क होगा जो कि आपके स्कूल में आपकी स्कूल टीचर आपको प्रोवाइड करेंगी। अगर आप बेहतर तरीके से वो प्रोजेक्ट बना लेते हैं तो आपको 10 मार्क्स दे दिए जाएंगे। Part A, statistics for economics, unit 3, measure of dispersion में से आपके ये ये टॉपिक्स आएंगे: absolute dispersion, standard deviation, relative dispersion, coefficient of variation. Correlation में से आपके आएंगे meaning and properties, scatter diagram, measures of correlation, Karl Pearson method, two variable ungroup data, introduction to index number, meaning, Type, wholesale price index, consumer price index, uses of index numbers, inflation and index number. So student, आप अपनी बुक को साथ में रख के उस पर टिक लगाते रहिए कि कौन-कौन से टॉपिक आपके आने वाले हैं। चलिए माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात कर लेते हैं। Producer behaviour and supply, meaning of production function, short run, long run, total product, average product and marginal product, return to a factor. Cost में से आने वाले टॉपिक है short run cost, total cost, total fixed cost, total variable cost, average cost, average fixed cost, average variable cost and marginal cost meaning and their relationship. Revenue वाले चैप्टर से आएंगे total, average, marginal revenue, meaning and their relationship. Supply, market supply, determinant of supply, supply schedule, supply curve and its slope, movement along and shift and shift in supply curve, price elasticity of supply, measurement of price elasticity of supply, percentage change method. Last unit के बारे में देख लेते हैं। Form of market and price determination under perfect competition with simple application. Perfect competition, feature, determination of market equilibrium and effects of shift in demand and supply. Simple application of demand and supply, price ceiling and price flooring. ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, यूजफुल लगी होगी और आपने अपनी बुक में टिक लगा लिए होंगे। तो ये था आपका टर्म 2 का सिलेबस। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि इस चैनल से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। So thank you guys.